हेलो स्टूडेंट्स, सबसे पहले तो मैं माफ़ी चाहूँगी, दो दिन से आप लोगों को क्लासेस नहीं मिल पाई। उसका रीज़न ये था कि मेरी तबीयत ठीक नहीं थी और आज भी थोड़ा गले में प्रॉब्लम है, तो आप लोग मैनेज कर लीजिएगा। चलिए, हम लोग जीन पियाजे का सिद्धांत देखे थे, तो जीन पियाजे से संबंधित जो भी आपके प्रश्न है वो आपका एक टेस्ट के रूप में होगा। आपको कमेंट बॉक्स में आंसर करना है या रिप्लाई करना है, ठीक है। इसके अलावा वाइगोत्सकी का हम सिद्धांत देखेंगे, साथ ही कोहलबर्ग का और भी जो महत्वपूर्ण वैज्ञानिक है, मनोवैज्ञानिक है, उनका हम सिद्धांत देखते चलेंगे। सबसे पहले आप लोगों के लिए एक टेस्ट है छोटा सा, कमेंट बॉक्स में आंसर लगाते जाइएगा। पहला क्वेश्चन है, पियाजे थे, क्या थे पियाजे? आपके खगोलविद थे, मनोवैज्ञानिक थे, भूगर्भ शास्त्री थे या समाजशास्त्री थे? आपको आंसर कमेंट बॉक्स में करना है, ये आप लोगों का टेस्ट है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसका कथन है कि ज्ञानात्मक विकास नकल पर आधारित ना होकर खोज पर आधारित है? तो वो जीन पियाजे जी है कि कोहलबर्ग है कि स्किनर है कि वाइगोत्सकी है, किसने कहा था? ये भी आप लोगों को रिप्लाई कर रहे हैं क्योंकि हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, आप लोगों का छोटा सा टेस्ट है। अगला क्वेश्चन है, पियाजे के अनुसार विकास की पहली अवस्था जन्म से लगभग दो वर्ष की आयु के दौरान बच्चा सबसे बेहतर सीखता है। ये कौन सी अवस्था है आपकी? जीन पियाजे के अनुसार विकास की पहली अवस्था है, जिसे हम क्या कहते हैं? जिसे हम इंद्रिगामक अवस्था कहते हैं। तो कौन सा होगा? क्या निष्क्रिय शब्दों को समझने के द्वारा सीखते हैं? क्या अमूर्त तरीके से चिंतन के द्वारा सीखते हैं? क्या भाषा के नए अर्जित ज्ञान के अनुप्रयोग के द्वारा सीखते हैं या इंद्रियों के प्रयोग के द्वारा सीखते हैं? ये हमारा पहला स्टेज है। इसमें जीन पियाजे जी ने क्या कहा था? आंसर लगाइएगा, कौन सा होगा। अगला क्वेश्चन, पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास के किस चरण पर बच्चा वस्तु स्थायित्व को प्रदर्शित करता है? ये भी हम पढ़ चुके थे, इसका भी आंसर टिक करिएगा, कौन होगा इसमें से आंसर। ये आप लोगों का छोटा सा टेस्ट है, इससे आप लोगों को भी पता चलेगा कि हाँ आप लोगों की तैयारी कैसी है, और तैयारी भी नहीं भी अच्छी है, अगर आप आंसर नहीं भी कर पा रहे हो तो वीडियो को दोबारा देखिए, प्रैक्टिस की ज्यादा जरूरत है। अगला क्वेश्चन है, इंद्रिय जनित गामक अवस्था होती है, कब से होती है? तो जीन पियाजे के अनुसार जो आपकी इंद्रिय जनित गामक अवस्था है वो पहली अवस्था है। तो एज बताना है, तो इनमें से कौन सा ऑप्शन होगा ये आप लोगों को बताना है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, बच्चों में भाषा का विकास प्रारंभ हो जाता है संवेदीगामक अवस्था में, कि पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में, कि मूर्त में, कि अमूर्त में?
इसका भी आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है। पियाजे ने किसी बच्चे के विचारों में नए विचारों के समावेश हो जाने को क्या कहा है? इसका भी आंसर आप लोगों को बताना है। इस तरह से सवाल आपके बनेंगे। अगला क्वेश्चन है, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार विकास क्या होती है? रुक रुक कर चलने वाली प्रक्रिया है या निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है या दोनों प्रकार से चलने वाली है या इन दोनों में से ही कोई नहीं है? तो ये भी आप लोगों को आंसर देना है। नौवां क्वेश्चन है, बच्चों के विकास से संबंधित निर्माण एवं खोज का सिद्धांत निम्न में से किसने दिया है? वर्ड पे ध्यान दीजिएगा, निर्माण एवं खोज का सिद्धांत किसने दिया है? तो इन चारों में से आप लोगों को आंसर बताना है। टेस्ट का लास्ट क्वेश्चन है, पियाजे द्वारा बताई गई बाल विकास की चार अवस्थाओं में औपचारिक अथवा औपचारिक का दूसरा नाम क्या है, अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था की अवधि क्या है? ये आपका फोर्थ स्टेज है, ठीक, जिसे हम अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था कहते हैं। इसे हम अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था कहते हैं। इसमें एज क्या होता है ये आप लोगों को बताना है। तो ये आप लोगों का एक छोटा सा टेस्ट था दस नंबर का। आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर लगाइए। कल हम बताएंगे कि दस में आप लोग, आप लोगों ने कितना स्कोर किया है। चलिए आज हम देखेंगे वाइगोत्सकी का सामाजिक विकास का सिद्धांत। तो वाइगोत्सकी जो है वो ये मानते हैं कि बच्चों का जो विकास है ना वो सामाजिक अंतःक्रिया से होता है। याद रखिएगा, एक वर्ड याद रखिएगा, सामाजिक। जहां पर भी समाज की बात आए, संस्कृति की बात आए, वहां पर हमेशा वाइगोत्सकी का नाम आएगा। तो वाइगोत्सकी के बारे में जानते हैं। तो जो आपके वाइगोत्सकी जी हैं, ये कौन है आपके वाइगोत्सकी? तो ये कहाँ के मनोवैज्ञानिक है? ये एक रूसी मनोवैज्ञानिक है, ठीक। अगला पॉइंट है, उन्होंने मनोविज्ञान के क्षेत्र में विकास मनोविज्ञान पर मुख्य कार्य किया। उन्होंने इस पर डीप स्टडी किया। उन्होंने बताया कि जो बच्चे होते हैं वो समाज से सीखते हैं, जो भी चीज, चाहे वो भाषा का विकास हो, चाहे उनके व्यक्तित्व का विकास हो, हर चीज वो किससे सीखते हैं? समाज से सीखते हैं, समाज के अंतःक्रिया के द्वारा सीखते हैं। अब इस वर्ड को ध्यान दीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, इससे आपको चीजें क्लियर होंगी। वाइगोत्सकी, हमारे स्वयं का विकास दूसरों के द्वारा होता है, क्योंकि जब हम आपस में मिलते हैं तभी तो हम समाज का निर्माण करते हैं। समाज की छोटी इकाई क्या होती है? परिवार। परिवार से धीरे धीरे क्या होता है, हम बढ़ने लगते हैं। बच्चा सबसे पहले कौन से समाज से जुड़ता है? तो परिवार, क्योंकि ये समाज की छोटी इकाई है। तो बच्चा का पहला जो समाज होता है वो क्या होता है? एक परिवार के रूप में होता है।
वाइगोत्सकी के अनुसार संज्ञानात्मक विकास पर सामाजिक कारकों, परिवार, समाज, विद्यालय एवं मित्र मंडली, परिवेश व भाषा का प्रभाव पड़ता है। बिल्कुल ये हंड्रेड परसेंट सही बातें हैं कि हम जो भी लाइफ में चीजें सीखते हैं ना, वो अपने मित्रों द्वारा, आसपास की चीजों के द्वारा, आपस में जो समाज, अगर हम अच्छे समाज में रहते हैं जहां पर अच्छी बातें की जाती है तो हम उनसे अच्छी अच्छी चीजें सीखते हैं, और जहां पर चोरी, डकैती, मारपीट, निगेटिव एनर्जी होता है तो हमारे मन में भी क्या आता है, निगेटिव एनर्जी आता है। तो समाज ही क्या करता है, मुख्य भूमिका का निर्माण करता है। किसके अनुसार? लेव वाइगोत्सकी के अनुसार। जहां पर समाज की बात है, याद रखिएगा वहां पर किनका नाम आएगा, आपका वाइगोत्सकी का नाम आएगा। तो ये कुछ पॉइंट्स है। अब देखिए कैसे कुछ इमेज के द्वारा हम समझेंगे। सबसे पहले ये छोटे-छोटे बच्चे हैं। निश्चित रूप से जब बच्चा छोटा होता है तो सबसे पहले अगर वो किसी चीज से सीखता है तो वो उसका परिवार होता है, परिवार का वातावरण होता है, घर का वातावरण होता है। तो घर का जैसा वातावरण होगा बच्चे वैसे ही चीजों को सीखेंगे। फिर क्या होता है, जब बच्चे थोड़े से बड़े होते हैं तो वो विद्यालय में जाते हैं। फिर वो विद्यालय में क्या करते हैं, चीजों को सीखते हैं, वहां का माहौल जैसा रहता है, तो निश्चित रूप से बच्चे सीखते हैं परिवार से, समाज से, विद्यालय से। ये भी क्या एक प्रकार का हमारा समाज है। आप देख सकते हैं समाज के जो प्रकार है ना, इसको प्रदर्शित कर रहा है। जो बच्चा जिस वातावरण में, जिस एरिया में रहेगा, उसी के अनुसार वो ढल जाएगा। ये सब प्रकार है। आप देख देखिए कहीं कहीं पर सांप को मारा जाता है। ये, ये इमेज दिख रहा है आप लोगों को, ये इमेज देखिएगा। तो ये जो इमेज है ये सांप का इमेज, आप देखिए इसमें कैसे इसको दूध पिला रहे हैं। कहीं कहीं पर इसी सांप को मार दिया जाता है। बच्चे भी जैसे देखते हैं, अगर आप ऐसे सीख सकते हैं कि अगर किसी के घर में सभी वेजिटेरियन है तो बच्चे भी क्या हो जाते हैं, वेजिटेरियन हो जाते हैं। अगर किसी के घर में नॉर्मली ये चीजें सब नॉन वेजिटेरियन है तो बच्चा नॉन वेजिटेरियन हो जाता है, उसकी सोच भी वैसी हो जाती है। अगर वो वेजिटेरियन में तो उसको लगता है जीव हत्या हो रहा है, लेकिन वही नॉन वेजिटेरियन है तो उसको चीजें सब खाने की लगती हैं। तो ये फर्क होता है। और ये भी एक अलग प्रकार का क्या है, समाज है। ये समाज का चित्र की अलग अलग तरह के हमारे आसपास का, और देख लीजिए ये भी एक प्रकार का क्या है, समाज को प्रदर्शित कर रहे हैं। तो ये इमेज के द्वारा हम आप समझाना चाहते हैं कि जो बच्चा होता है उसके सीखने सिखाने की प्रक्रिया में समाज की क्या होती है, महत्वपूर्ण भूमिका होती है। और ये बात किसने कहा है, ये बात आपके वाइगोत्सकी जी ने कहा है।
ठीक, ये भी क्या एक प्रकार का समाज है, जहां पर अगर हम ज्यादा रूढ़िवादी देखते हैं, जहां पर हम ज्यादा चीजों को दबाने का प्रयास करते हैं, जहां पर महिलाओं को लेकर सोच छोटी होती है, तो उसका भी प्रभाव हम पर पड़ता है। तो यही सब सारी चीजें हैं। सिंपल सा बस वाइगोत्सकी के लिए इतना याद रखिएगा, जहां पर सामाजिक की बात है वहां पर वाइगोत्सकी जी का नाम आएगा। और एक चीज और बता दे रही हूँ, आप वैसे लोग कोहलबर्ग का सिद्धांत पढ़ेंगे, लेकिन जहां पर नैतिकता की बात है, नैतिकता के सिद्धांत की बात है, वहां पर कोहलबर्ग आते हैं। और जीन पियाजे, इन्होंने तो संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दिया, ये हम पढ़ चुके हैं, तो ऐसे ही हम समझेंगे। ये सबको देखते चले। ये विवाह जैसे बंधन है ना, विवाह जैसा कह सकते हैं हम, एक सामाजिक तत्व है। ये सारी चीजें भी जब हम छोटे होते हैं तो विवाह के बारे में पता नहीं होता, लेकिन हम जैसे जैसे बड़े होते हैं हम विवाह के भी इंपॉर्टेंस को समझते हैं। हम समझते हैं कि समाज में ये एक क्या है, प्रमुख तत्व है, क्या, विवाह। क्योंकि आप विवाह करेंगे तभी आप क्या करेंगे, फैमिली बनाएंगे। और फैमिली जब धीरे धीरे बड़ी होती है तो ये यही नगर, कस्बे, जिला, गांव और आपके शहर में बदलता है, नगर बनता है और साथ ही राज्य बनता है, राज्य से आपका देश बनता है। फिर यही सारी चीजें हैं। जनसंख्या विस्तार के लिए या एक परिवार को बढ़ाने के लिए विवाह एक अनिवार्य तत्व है, जो हमारे समाज का क्या है, एक महत्वपूर्ण कारक है। यहाँ की परंपरा अलग है, बच्चे भी क्या होते हैं, हर बच्चे का अलग अलग परंपरा होता है। ऐसा नहीं है कि बच्चा अपने आप में अलग होता है, लेकिन वो जिस परिवेश में होता है वहां से जो भी चीजें सीखता है उसी को वो क्या करता है, अपने जीवन में ढालते जाता है। अगला हम देख रहे थे कि जब बच्चा बड़ा होता है तो वो क्या करता है, विद्यालय से सीखता है। जीरो से जब वो पांच वर्ष का रहता है तो वो फैमिली से सीखता है, तोतली तोतली भाषा में बात करता है, जो भी लैंग्वेज यूज किया जाता है उसी लैंग्वेज में बात करता है। लेकिन जब वो स्कूल पहुंचता है तो उसकी लाइफ में जैसे परिवर्तन आता है, वो बहुत सारी चीजों को सीखने लगता है। तो आपका विद्यालय भी क्या एक प्रकार का सामाजिक तत्व ही तो है। चलिए कुछ पॉइंट्स है, सबको नोट करते चलिएगा, और नोट करने से ज्यादा आपको समझना भी है, समझना ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये आपका जो चाइल्ड साइकोलॉजी है इसमें समझने वाली चीजें ज्यादा, रटने वाली चीजें नहीं है। ध्यान दीजिएगा, सोवियत रूस के मनोवैज्ञानिक, सोवियत रूस के मनोवैज्ञानिक लेव वाइगोत्सकी ने बालकों में सामाजिक विकास से संबंधित एक सिद्धांत का प्रतिपादन किया, और ये आपके संस्कृति से भी संबंधित होता है, इसीलिए हम इसे क्या कहते हैं, आपके लेव वाइगोत्सकी का सामाजिक संस्कृति का सिद्धांत भी कहते हैं।
इस सिद्धांत में उन्होंने बताया कि बालकों के हर प्रकार के विकास में उसके समाज का विशेष योगदान होता है। जैसा कि हम रिपीट करते चल रहे हैं, बात करते चल रहे हैं कि वाइगोत्सकी के अनुसार क्या होता है, बच्चे का जो विकास होता है उसमें सबसे ज्यादा भूमिका किसकी होती है, आपके समाज की। इसीलिए बालक के संज्ञानात्मक विकास की का भी मूल कारण सामाजिक अन्योन्य क्रिया है। मतलब हम आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, एक दूसरे पर निर्भर है और कहीं ना कहीं कनेक्टेड होते हैं एक दूसरे से, एक दूसरे के बिना हमारा कोई काम नहीं चल पाता है। मोची आपके किसान पर निर्भर है, किसान सैनिक पर निर्भर है। मतलब जो भी चीजें आप लाइफ में देख रहे हैं ना, कहीं ना कहीं हम हमेशा नौकरी के पीछे अगर भाग रहे हैं तो क्या नौकरी से पैसा कमाना होता है, उसको खरीदने के लिए भी तो कुछ चीजें होनी चाहिए, बिजनेस। तो ये सब क्या है, आपका एक प्रकार का समाज है। तो हम सभी क्या एक दूसरे से अन्योन्य क्रिया करते हैं और यही अन्योन्य क्रिया क्या करता है, हमें दर्शाता है कि हम समाज पर निर्भर हैं और हम जो विकास कर रहे हैं, जो डेवलपमेंट कर रहे हैं, उसमें समाज की अपनी क्या होती है, विशेष भूमिका होती है। घूम फिर कर वाइगोत्सकी का सिद्धांत किस पे आएगा, आपके समाज पर ही आएगा, इस चीज को ध्यान रखिएगा। वाइगोत्सकी के क्या है सिद्धांत। अब वाइगोत्सकी ने ठीक है आपके सामाजिक विकास का सिद्धांत दिया है, लेकिन इसके कुछ दो महत्वपूर्ण सिद्धांत है, इसे हम देखेंगे। पहला है आपका समीपस्थ विकास का क्षेत्र, ये इंपॉर्टेंट है, ये वाइगोत्सकी का सिद्धांत है, इस चीज को याद रखिएगा, यहां से सवाल बनते हैं। अच्छा, एक इंफॉर्मेशन आप लोगों के लिए ये भी है कि ये सिर्फ Hostel Warden के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, बल्कि आपके जो, जो भी एग्जाम होते हैं टेट वगैरह, सेंट्रल टेट, उन सब के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है। अगर आप शिक्षक भर्ती या कहीं के भी तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत उपयोगी साबित हो सकता है, क्योंकि इसमें सारे टॉपिक्स कवर हो रहे हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो समीपस्थ विकास का क्षेत्र, तो इसमें होता क्या, इसे जेड पी डी कहते हैं। जेड पी डी में होता क्या है कि जो रियलिटी होती है ना, रियलिटी और जो भ्रम होता है उसमें जो संभावना कह सकते हैं, भ्रम थोड़ा अलग हो जाएगा, संभावना और वास्तविकता में हम इन दोनों के बीच में हम क्या देखते हैं, अंतर देखते हैं। वास्तविक विकास, रियल डेवलपमेंट के स्तर तथा संभावित विकास आपका पोटेंशियल डेवलपमेंट में क्या करते हैं, स्तर के बीच के अंतर को समीपस्थ विकास का क्षेत्र कहते हैं। समीपस्थ मतलब ये मान लीजिए आपका क्या है, ये संभावित क्षेत्र है और ये वास्तविक क्षेत्र है, तो इन दोनों के सम, जो समीपस्थ जो वो होता है ना आपका क्षेत्र होता है, समीपस्थ विकास का क्षेत्र, तो उन्हीं को हम क्या कहते हैं, हम उनको जेड पी डी कहते हैं। अब एक एग्जाम्पल से समझिए कैसे।
अब संभावित विकास का क्षेत्र, मान लीजिए आपको अभी आप क्या दे रहे हैं, Hostel Warden का पेपर दे रहे हैं, मान लीजिए आपको 110 नंबर क्या करना है, लाना है, ये आपका जो होगा इस नंबर पे आप एग्जाम को क्वालिफाई कर लेंगे। लेकिन जब आप मॉक टेस्ट देते हैं तो आपका नंबर कितना आता है, आपका 95 आता है। तो जो 95 है वो आपका वास्तविक नंबर है, ठीक, आपका वास्तविक नंबर है 95। लेकिन जब आप क्या करते हैं, और ज्यादा मेहनत करते हैं, और ज्यादा बुक्स पढ़ते हैं, और ज्यादा टीचर्स से पढ़ते हैं, उसके बाद आप क्या करते हैं, संभावना लगाने लगते हैं कि हाँ मेरा 110 आ सकता है, आएगा। तो ये आपका क्या हो गया, संभावना हो गया, और ये आपका वास्तविकता हो गया। तो इन्हीं दोनों के बीच जो अंतर है ना, इन्हीं को हम क्या कहते हैं, ZPD कहते हैं। क्लियर हुआ? बहुत इजी है, बस इतना याद रखिएगा, आपका वास्तविकता और संभावना दोनों के बीच का जो क्षेत्र होता है उन्हीं को हम क्या बोलते हैं, ZPD कहते हैं। अगला है आपका पाड़ या ढांचा या स्केफोल्डिंग, ये इंपॉर्टेंट है। ये दो सिद्धांत जो है वो वाइगोत्सकी से संबंधित है, तो इन्हें याद रखिएगा। अब नाम से स्पष्ट हो रहा है ढांचा, इसमें ऐसा होता है, आप इमेज द्वारा समझिए, इसमें हम बिना किसी के सहारे के आगे नहीं बढ़ पाते, ये आपका पाड़ या ढांचा या स्केफोल्डिंग होता है, ठीक। अब मान लीजिए अगर हमें साइकिल सीखना है तो उसके लिए हमें कोई क्या करता है, एक बेस देता है, एक आधार देता है, हमें हमारी मदद करता है, तो ये क्या आपका स्केफोल्डिंग है। अगर किसी व्यक्ति की मदद के द्वारा हम आगे बढ़ रहे हैं, that is scaffolding. ध्यान दीजिएगा, वयस्कों द्वारा दी जाने वाली टेम्परेरी हेल्प या गाइडेंस को स्केफोल्डिंग कहते हैं। कुल मिला के आप कह सकते हैं गाइडेंस। अभी क्या है, आप स्टार्टिंग में जब बचपन में कोई चीज काम करते थे तो आपसे नहीं बनता था, तो कोई आता था आपको हल्का सा बता देता था कि इसको ऐसे ऐसे करो आप कर लोगे, तो वो क्या एक प्रकार का स्केफोल्डिंग है, मतलब कोई आपको क्या कर रहा है, हेल्प दे रहा है, तो ये भी एक प्रकार का क्या है, स्केफोल्डिंग है। आप ऐसे समझ सकते हैं, अगर आप खाई में गिरने वाले हैं, आप लटके हुए, फिर आपको कोई सहारा दे रहा है, तो आप उस हाथ को पकड़ के क्या कर रहे हैं, ऊपर आ जा रहे हैं, तो ये भी क्या एक प्रकार का स्केफोल्डिंग है। और इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम MKO कहते हैं, more knowledgeable other teacher, parents और फ्रेंड्स। मतलब हम क्या करते हैं, इनसे, इनकी जानकारी के द्वारा हम आगे बढ़ते हैं या हम इनके हेल्प से कोई काम को करते हैं, तो ये क्या होता है आपका, इसके फोल्डिंग होता है। अब जो वाइगोत्सकी है वो भाषा के लिए भी क्या मानते हैं, अब देखिए यहाँ पर एक सेंटेंस लिखा है, वाइगोत्सकी एंड लैंग्वेज डेवलपमेंट। वाइगोत्सकी भाषा विकास के लिए भी किसको मानते हैं, इसके लिए भी वो समाज को जिम्मेदार मानते हैं। उनका कहना है कि हम समाज से जितना ज्यादा अंतःक्रिया करेंगे हम उतना ही ज्यादा क्या करेंगे, भाषा को सीखेंगे। एक बच्चे की भाषा के विकास में दूसरों के साथ संप्रेषण एक महत्वपूर्ण कारक है। उनका मानना है कि अकेले बच्चा भाषा कैसे सीख सकता है, वो तो जब वो आपस में बात करते हैं, जब वो लोगों के द्वारा जुड़ता है, तभी तो वो भाषा सीखता है। कहना भी सही है, जब हम लोगों के संपर्क में आते हैं तभी तो हम चीजों को सीखते हैं, और ये लोग ही क्या है, हमारे समाज है। तो बिल्कुल लैंग्वेज के बारे में भी इनका ये मानना है कि हम भाषा समाज के द्वारा सीखते हैं। ये हम आपस में क्या कर रहे हैं, कन्वर्सेशन कर रहे हैं, आपस में हम बातचीत कर रहे हैं, तो इससे हमारा क्या हो रहा है, लैंग्वेज डेवलपमेंट हो रहा है। डिफरेंस बिटवीन वाइगोत्सकी एंड पियाजे थ्योरी, हमारे पियाजे और वाइगोत्सकी के सिद्धांत में क्या अंतर है इसको हम देखेंगे, क्योंकि महत्वपूर्ण है। दोनों अपने आप में एक विशिष्ट साइकोलॉजिस्ट है। तो सबसे पहले वाइगोत्सकी और जीन पियाजे के सिद्धांत में प्रमुख अंतर भाषा और चिंतन के दृष्टिकोण में। ये दोनों की बाकी चीजें तो सामान्य है, लेकिन भाषा और चिंतन के मामले में दोनों में क्या देखा गया है, अंतर देखा गया। क्या अंतर है देखिएगा। वाइगोत्सकी के अनुसार, ध्यान दीजिएगा, वाइगोत्सकी के अनुसार बालक में विचार पहले आता है तथा भाषा बाद में आती है। कहने का मतलब क्या है, वाइगोत्सकी का कहना है कि बच्चा पहले क्या करता है, उस चीज को सोचता है, फिर वो भाषा के द्वारा उसको प्रकट करता है। लेकिन यहाँ पर पियाजे का क्या कहना है, पियाजे का कहना है कि बालक क्या करता है, पहले भाषा सीखता है फिर विचार करता है। प्या-, पियाजे जी का कहना है कि बच्चा पहले भाषा को सीखता है तभी उस, वो क्या करता है, उस चीज को प्रकट कर पाता है। तो ये दोनों में क्या है, अंतर है। याद रखिएगा, सवाल बन सकता है। तो वाइगोत्सकी के अनुसार सबसे पहले क्या आता है आपका, विचार आता है, फिर भाषा आती है। लेकिन जीन पियाजे के अनुसार पहले भाषा आती है फिर विचार आती है। वाइगोत्सकी का मानना है कि पहले हम क्या करेंगे, किसी चीज के बारे में सोचेंगे, तर्क करेंगे, तभी तो हम उसको बोल पाएंगे। लेकिन वाई, अ, पियाजे मानते हैं कि नहीं, ऐसे कैसे हो सकता है, जब हमें भाषा के बारे में पता ही नहीं होगा तो हम विचार कैसे कर सकते हैं, किसी चीज के बारे में बिना भाषा के कैसे सोच सकते हैं। तो इन दोनों में क्या है, ये एक छोटा सा डिफरेंस है। दूसरा देखिएगा, परंतु वाइगोत्सकी और पियाजे के सिद्धांत का निष्कर्ष यही है कि विचार और भाषा एक दूसरे पर आधारित है। बिल्कुल, भले ही इन दोनों का थोड़ा सा अंतर ये हुआ कि नहीं भाषा पहले विचार पहले, लेकिन ये दोनों मानते हैं कि भाषा और विचार एक दूसरे के बिना अधूरे हैं, ये दोनों एक दूसरे से क्या है, कनेक्टेड है। तो ये सब नोट करते चलिएगा।
अगला अंतर क्या है? वाइगोत्सकी बच्चों के सीखने में सामाजिक कारक को क्या मानते हैं? महत्वपूर्ण बल देते हैं या उन्हें महत्वपूर्ण मानते हैं। हमने जहां पर देखा, जहां पर वाइगोत्सकी की बात आएगी वहां पर सोशल फैक्टर आएगा, सामाजिक तत्व आएंगे। लेकिन जहां पर जीन पियाजे की बात आए तो जीन पियाजे जी क्या बोलते हैं? जीन पियाजे जी का मानना है कि पियाजे बालक के विकास का आधार आयु को मानते हैं। कैसे? अब देखिए, वाइगोत्सकी ने कहा कि हम लाइफ में जो भी चीजें सीख रहे हैं या बच्चा जो भी सीख रहा है वो अपने समाज से सीख रहा है। लेकिन जीन पियाजे जी का मानना है कि जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती है वैसी वैसी हम चीजों को सीखते हैं, ग्रहण करते हैं। तो ये दोनों में क्या है? अंतर है। बाकी सीखने पर तो दोनों बल दे रहे हैं, तो थोड़ा थोड़ा ही अंतर है इनका। अगला है वाइगोत्सकी के अनुसार, वाइगोत्सकी के अनुसार जैविक कारक मानव विकास में क्या होते हैं? बहुत ही कम भूमिका निभाते हैं। कहने का मतलब ये है, उनका कहना है कि हम जैविक कारकों पर निर्भर नहीं होते हैं, हम समाज पर निर्भर होते हैं। हम जो भी चीजें सीखते हैं वो किसके द्वारा सीखते हैं? समाज पर। लेकिन यहीं पर जीन पियाजे जी क्या कहते हैं? जीन पियाजे जी कहते हैं कि सामाजिक कारक संज्ञानात्मक विकास में, हाँ ठीक वही बात कह रहे हैं जो मैं अभी कह रही थी कि इनका कहना है कि जैविक कारक बहुत कम भूमिका निभाते हैं और सामाजिक कारक जो है वो सबसे अधिक भूमिका निभाते हैं। लेकिन पियाजे जी क्या कहते हैं? पियाजे का सिद्धांत जैविकता तथा विकास अधिगम में अग्रणी भूमिका निभाता है। उन्होंने क्या किया है? जैविकता पर सिद्धांत दिया है और विकास अधिगम में इसका सिद्धांत दिया है। वाइगोत्सकी के सिद्धांत के अनुसार अधिगम व विकास सांस्कृतिक व सामाजिक वातावरण की मध्यस्थता के साथ चलता है। इसीलिए तो हम आपके जो वाइगोत्सकी है उनके सिद्धांत को सांस्कृतिक सामाजिक सिद्धांत के नाम से भी जानते हैं। तो जैविक कारक के बारे में याद रखिएगा कि वाइगोत्सकी जैविक कारक को महत्वपूर्ण नहीं मानते, जबकि जीन पियाजे जी इसे महत्वपूर्ण मानते हैं। अगला देखिएगा, वाइगोत्सकी के अनुसार अधिगम सर्वप्रथम बालक तथा वयस्क जिसमें जो अधिक ज्ञान होगा उनके बीच होता है। दूसरों के साथ अंतःक्रिया तथा सहयोग द्वारा जानने की प्रक्रिया गुणात्मक रूप से श्रेष्ठ होती है। हम लाइफ में जो भी चीजें सीख रहे हैं, बार बार एक ही बात आ रहा है कि हम समाज से अंतःक्रिया के द्वारा सीख रहे हैं। अतः वे इस बात पर जोर देते हैं, कौन? आपके वाइगोत्सकी जोर देते हैं कि संज्ञानात्मक विकास की प्रकृति सामाजिक है, ना कि संज्ञानात्मक। जीन पियाजे जी ने क्या किया है? संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दिया है, लेकिन आपके वाइगोत्सकी ने क्या किया? सामाजिक विकास का सिद्धांत दिया है। वाइगोत्सकी मानते हैं कि हमारा विकास समाज पर निर्भर करता है और आपके जो जीन पियाजे जी हैं वो बोलते हैं कि जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती वैसी वैसी हमारा विकास होता है। मतलब जीन पियाजे जी मानसिक विकास पर ज्यादा जोर देते हैं, हमारी आयु पर, कि हम जैसे जैसे बड़े होंगे वैसे वैसे हम चीजों को ऑटोमेटिक सीखने लगेंगे।
जैसे जीन पियाजे का मानना है, इस प्रकार पियाजे का सिद्धांत निर्मितिवाद है, जबकि वाइगोत्सकी का सामाजिक निर्मितिवाद है। वाइगोत्सकी का सामाजिक निर्मितिवाद अधिगम के लिए दूसरों के सहयोग पर बल देता है। ठीक है, तो एक बार ये आज का क्लास था, लेकिन एक बार क्लास खत्म करने से पहले हम एक बार रिवीजन करेंगे क्या क्या पढ़े हम। चलिए, तो सबसे पहले हमने क्या किया, आप लोगों के लिए एक छोटा सा टेस्ट था दस नंबर का, आप सभी को आंसर लगाना है। ठीक है, कोशिश करिए कि मिनिमम सबका टेन, नाइन या कम से कम आपका एट नंबर तो आना ही चाहिए, नहीं तो स्थिति ठीक नहीं है, आप लोगों को और पढ़ने की आवश्यकता है। बाकी ऐसे उदास होने की जरूरत नहीं है, थोड़ा टाइम लगता है, सब्जेक्ट ही ऐसा है, बाकी आप लोगों से हो जाएगा। ठीक है, फिर हमने क्या देखा, फिर हमने देखा कि वाइगोत्सकी का सामाजिक विकास का सिद्धांत। अभी सामाजिक विकास का सिद्धांत क्यों कहते हैं, क्योंकि ये भाषा हो या हमारा खुद का डेवलपमेंट हो, ये हर चीज के लिए किसको बोलते हैं, ये हर चीज के लिए समाज को महत्वपूर्ण मानते हैं, इसीलिए इनके सिद्धांत को सामाजिक विकास का सिद्धांत कहते हैं। और इन्होंने दो महत्वपूर्ण सिद्धांत दिया आपका जेडपीडी और स्केफोल्डिंग। जेडपीडी का मतलब क्या होता है, तो जेडपीडी में वास्तविकता और संभावना दोनों के बीच एक डिफरेंस होता है, जिसे हम क्या कहते हैं, जेडपीडी या समीपस्थ विकास का क्षेत्र कहते हैं। और स्केफोल्डिंग में क्या होता है कि हम किसी के हेल्प के द्वारा या किसी के एक कह सकते सपोर्ट के द्वारा आगे बढ़ रहे हैं। ठीक, अगर हम किसी वयस्क के द्वारा, किसी मित्र के द्वारा, किसी टीचर के द्वारा आगे बढ़ रहे हैं, चीजों को सीख रहे हैं, तो वो क्या होगा आपका स्केफोल्डिंग, पाड़ या ढांचा, नाम से ही स्पष्ट हो रहा है ढांचा। मैंने आपको एक खाई का एग्जाम्पल दिया, साइकिल का आप इमेज देखें, तो ये सारी चीजें थी। तो ये क्या था आपका, आपका समीपस्थ विकास का क्षेत्र था कि आपके संभावित विकास क्षेत्र और वास्तविकता विकास क्षेत्र में जो क्या होता है, समीप दे, समीपता देखने को मिलती है, उस क्षेत्र को ही हम क्या कहते हैं, समीपस्थ विकास का क्षेत्र कहते हैं। हमने एग्जाम्पल देखा किसका, ये आपके जेडपीडी का, ये आपके इस, इसके फोल्डिंग का एग्जाम्पल है। ठीक, कि आप बिना मदद के आगे कैसे बढ़ेंगे। इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट डिफरेंस बिटवीन, ये कौन है आपके जीन पियाजे हैं और ये वाइगोत्सकी है। तो इनका मानना है कि हमारा जो विकास होता है वो आयु के साथ होता है, और इनका मानना है कि हमारा जो विकास होता है वो समाज के साथ अंतःक्रिया के द्वारा होता है। तो ये हमने डिफरेंस देखा। ये क्या करते हैं, ये संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दिए, लेकिन इन्होंने सामाजिक विकास का सिद्धांत दिया है।
तो यही सब चीजें इन्होंने विकास की चार अवस्थाओं को बताया है। किसके आधार पर? मानसिक विकास के आधार पर। और ये मानते हैं कि हमारा संपूर्ण विकास क्या होता है, समाज के अंतःक्रिया द्वारा होता है। इसीलिए दोनों में ये अंतर है कि इनका जो सिद्धांत है वो संज्ञानात्मक विकास से संबंधित है और इनका जो सिद्धांत है वो सामाजिक विकास से संबंधित है। तो ये हमारा क्या था, आज का टॉपिक था, जिसमें हमने क्या देखा, दोनों में डिफरेंस देखा, साथ ही हम वाइगोत्सकी का सिद्धांत देखे। तो पढ़ते रहिए, आगे लगे रहिए। आज के लिए इतना ही, कल हम मिलते हैं कोहलबर्ग के सिद्धांत के साथ। Thank you.
अब करंट अफेयर्स की तैयारी होगी और भी आसान, क्योंकि जितने भी विद्यार्थी हो, चाहे आप किसी भी कोचिंग से क्यों ना हो, आप बिल्कुल निःशुल्क हमारे संस्था पर आकर पढ़ सकते हैं ऑफलाइन, बिल्कुल फ्री। समय होगा शाम को पांच बजे, माह के प्रत्येक दूसरे शनिवार को, और जगह होगा Competition Community, Mangla Chowk, Bilaspur. Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।